आप देख रहे हैं अपना समाचार्व इतने प्यारे हैं और एक्षिन का भरमार है गान आप देखी रहे हैं कैसी शूट हो रही है तो रजणी समिश्णा जी की एक कोशिश बहुत ही अच्छी है और मेरी दिली इश्चा होगी आप सब इस सिनेमा जाकर देखिए और इस फिल्म में एक सी परफॉर्मर है इसमें सु बहुत मंझे हुए गलाखार है तो इस फिल्म में आप कहीं यह नहीं कर सकते कि इस फिल्म में कोई दोश नहीं निकाल सकते मेरे इसाब से अश्रलता नहीं है इस फिल्म में अभी क्लिर कर दो मैं आपको जी इतना कहना चाहूँगा कि आने वाले टाइम के सुपर सटार है इतना जरूर कहूँगा कि रास दिलक अब तक उनकी बेहतरीन फिल्मों में से एक है इसके पहले कलू जी ने काफी फिल्म की हैं लेकिन यह टीम उनको पहली बार मिली है प्रदीप शर्मा जी प्रोडूसर ने डमरू बनाई ती इसके साथ में मैंनेजर से बताया अधेश जी है सुशील जी है संजे जी है तो किसी कोई भी ऐसी फिल्म नहीं होती जहां तीनों लोग एक फिल्म में आप आए मुझे लगता है यह पहली फिल्म है जिसमें तीनों ल मेरे साथ और भी कलाकार है तो कलू जी के बारे में इतना कहूंगा कि बहुत महंती है बहुत अपने काम से बहुत प्यार करते हैं बहुत इमांदारी से अपने काम को बखुबी निभाते हैं और टाइम पे काम करते हैं मैं ही चाहूंगा कि वो इसी तरह काम करते रहें और बहुत दिलाजीज है, सब के प्यारे हैं, बहुत मस्ती भी करते हैं, उम्रे में छोटे हम सब से तो मस्ती भी बहुत करते हैं, तो कलुजी के लिए मैं इतना ही कहूंगा कि इसी तरह आप जो जिस इमांदारी से अपना काम कर रहे हैं, वसी तरह करते रहें और आगे बढ़त अगर कोई निरहुआ हिंदुस्तानी फिल्म चली तो उसी सापका एक ट्रैक शाल हो गया, रजनीश मिष्णा जी की एक खासित मैंने देखिए, उन्होंने महंदी शुरुआत की और उसके बाद उन्होंने एक लब स्टोरी में सेहरा बांध का हूंगा है, उसके बाद उन् बिल्कुल किसी से नहीं में लगा, एक अलग कहानी है और बहुत ही संपून कह सकता हूं कि संपून फिल्म है जिसमें अक्शन भी है, कॉमेडी भी है, और ड्रामा भी है और बहुत अच्छी इमोशन भी है तो मैं इसलिए कहूंगा कि यह फिल्म जरूर देखें और अगर फिल्म पसंद नहीं आया तो आप जरूर मेरे वाल पे मेरे फेस्बुक पर में इंस्टाग्राम पर आप मुझे कमेंट करें कि यह फिल्म मुझे नहीं अच्छी लगी आपने बोला था देखिए अच्छी फिल्म है, मैं आपको बोलता हूं कि फिल्म बहुत अच्छी लग